हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम माध्यिका, समांतर माध्य और बहुलक का फार्मूला क्या होता है उस फार्मूले को यहाँ पे हम देखेंगे। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे पहला लिखा है माध्यिका। माध्यिका का फार्मूला होता है एन बटा के दो वे पद का मान धन एन बटा के दो धन वन वे पद का मान अपान दो। इस फार्मूले का यूज कब करते हैं फ्रेंड्स? देखिए यहाँ पे लिखा है एन जो होता है पदों की संख्या होती है, ये एन जो है पदों की संख्या है। यदि पदों की संख्या सम हो, देखिए यदि एन पदों की संख्या सम हो यानी कि पदों की संख्या सम हो तो यहाँ पे क्या करेंगे, माध्यिका क्या लगाएंगे, एन बटे के दोवें पद का मान धन एन बटे के दो प्लस वनवें पद का मान। ये आपका माध्यिका का फार्मूला हो गया। दूसरा फार्मूला माध्यिका का, जब एन पदों की संख्या विषम हो, अर्थात एन जो संख्या पदों की संख्या जब आप गिनेंगे वहाँ पे पदों की संख्या क्या हो, विषम हो, तो वहाँ माध्यिका का फार्मूला होता है एन धन दो बटा के दो वे पद का मान। ये सभी जब फार्मूले आपको जब इस पे एग्जाम्पल लगाएंगे तो सभी आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। अब अगला फार्मूला देखते हैं samantar madhy. samantar madhy का फार्मूला होता है कि पदों की संख्याओं का योगफल अपान पदों की संख्या, यानी कि जितने पद दिए होते हैं उन सभी का योगफल ज्ञात कीजिए, उसमें पदों की संख्या से भाग दीजिए। अगला फार्मूला आपका आता है बहुलक। बहुलक जो होता है फ्रेंड्स, इसका कोई फार्मूला आपको याद नहीं रखना है। बहुलक का मतलब होता है कि कोई एक सीरीज दिया जाता है उसमें कौन सी संख्या सबसे अधिक बार आई है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एग्जाम्पल के तौर पर समझाते हैं कि जैसे यहाँ पे सीरीज दिया है दो तीन दो तीन दो चार जीरो दो, इसमें सबसे अधिक बार आप जब देखेंगे तो सबसे अधिक बार जो संख्या कौन सी आई है, दो आई है। देखिए यहाँ पे दो है, यहाँ पे दो है, यहाँ पे दो, यहाँ पे दो, तो सबसे अधिक बार क्या आया फ्रेंड्स, दो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बहुलक आपका क्या हो जाएगा, दो। तो फ्रेंड्स ये सभी आपके क्या थे, सभी माध्यिका, समांतर माध्य और बहुलक के फार्मूले थे। इन सभी फार्मूलों को याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.